तो होमबगोट से पहले मैं कुछ इस तरह से दिखता था लेकिन अब उच्छाब भाई लोग मैं हुद्रहमान चानल ने मुद्रहन चीता तो बात करते हैं होमबगोट, होमबगोट की एक्सपीरियंस और नेरी जिन्दगी के बदलाओ के बारे में शुरू में मैं थोड़ा स्कीनी था, उसके बाद लॉगड़न होया, लॉगड़न की वज़ा से मेरे जो थाईस हैं उसका फैट बढ़ गया और साथी साथ मेरे फैस में भी फैट दिखने लगा, जिसकी वज़ा से मैं पूरा डिप्रेज्ट, साड और ली मुटिविटेड हर बार मेरी बॉड़ी को सोचके, उसके बाद मैंने ज्यादा सोचा नहीं, बस स्टार्ट कर देया अपना वर्काउट, फर्स्ट त्री मन्स मैंने इस से, इस से और इस से कर रहा था, बिना कोई भी fitness knowledge के, यानि एकदम zero से, जो मेरे तीन मेंने गुजर चुके थे, उसमें मैंने बहुत कुछ सीखा है, और बहुत कुछ experience किया है, उसके बाद मैंने study की deep से muscle build के बारे में, यह सुनकर तो मैं एकदम हैरान और परेशा करना चाहिए, या फिर lower body को target करना चाहिए, of course lower body क्योंकि वो difficult है, तो यह थी मेरी एक बड़ी experience इसको समझने में, social media में आप लोग fitness models को देखे ही होंगे, जिनकी physique, एक number और first class रहती है, और हमारी आँख हैं पहले six pack पर ही जाती है, count करने लग जाते हैं, four pack, six pack या eight pack, अग तो यह थी मेरी दूसरी experience समझने में, कि सिफ six pack ही नहीं, बलकि overall body को target करना चाहिए, अभी थोड़े भाई लोग comment करेंगे, अगर ऐसा है, तो अपने भाई को तीस दिन में सिफ six pack क्यों बनाया, भाई अभी वो 14 years का है, और उसकी ख्वाहिश के लिए मैंने apps को train कराया, शा उतना में demotivated था पहले, अभी उतना ही motivated और inspired हूँ, और जितना में free था पहले, अभी उतना ही busy रहता हूँ, को मेरे बोलने का ये मतलब है, कि पहले खुद को आईने में देखो, और decide करो, decision लो, बाद में try करो उस चीज को, जो चीज आपके दिमाग में भाटक रही है, फ बाडी बिल्डिंग, होमवगोटी नी, बल्कि हर एक चीज में ये 3 पॉइंच यूसफुल रहेंगे, आज ही से start करो और अपनी गलतियों को experience करो, बिना experience से कुछ समझने आएगा, यह सोब में इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि शुरू करके तो देखो, खतम करने में बहु झाल कि यू पीस